इंटरनेट पर कई बार कुछ ऐसी वीडियो वारल हो जाती है जिसके बारे में कुछ भी कहपाना काफ़ ज़्यादा मुस्किल है इन वीडियो के अंदर कुछ वीडियो में तो इनसान की आएने में रिफ्लेक्शन लिखती और कुछ वीडियो ऐसी भी है जिसके अंदर सारे प्लेयर्स एक ही सिक्मेंस में भागते वे दिखते हैं मैं आज आपको इस वीडियो के अंदर दुनिया के कुछ ऐसी घटनाओं के बारे में बताने जा रहा हूँ ऑлекvalue को यह 001 ओएल रहन के अगर में जब कोई इनसान मिरर के आचे से गुजरता है तो उसका करेव रही ना इसे देख सकते हैं जब एक इंसान आइने के अगह जो जरता एतोश की रिफलेक्शन आयने के अंदर बनती है पर उसी आयने के आगे से जब दूसरा इंसान गुजरता है तो उसकी रिफ्लेक्शन आयने के अंदर नहीं बनती है इस इंसान की इमेज आयने के अंदर क्यों नहीं बनी यह बहुत बड़ा सवाल है एसी ही कई सारे वीडियो ईंट Eigen पर अक्सर वाइरल होते इती हैं जिसका जवाब किसी के पास नहीं होता है इन वीडियो पर काफी जिद OUR के करने के बाद भी कोई कैसे ही वहाँ पर होता तो कार की टकर में यह मारा जाता पर इस वीडियो को स्लो देखने के बाद भी यह निसकर से निकलता है कि कुछ अचानक से आया है गर्ल टेलिपोर्ट एट एरपोर्ट इस वीडियो के अंदर पीछे खड़ी उस महीला को देख सकते हैं जो कि अचानक से इस महीला के आगे जाते ही गायव हो जाती है इस वीडियो को देखने का बाद कुछ लोग यह कहते हैं कि एक सेम मोसन इफेक्ट हो सकता है यानि कि इस महीला के आगे बढ़ते ही पीछे वाली महीला भी केमेरे की और आगे बढ़ती है जिस वैसे यह भ्रम पेदा होता है कि यह महीला गायव हो गई क्या आप लोग का मानना भी यहीं है कि एक सेम मोसन इफेक्ट है अपने जवाब को कमेंट में जुरूर बताएं अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दिजिए और बगल आकन को क्लिक करके और पर कर दिए ताकि ऐसी और वीडियो आपको सबसे पहले देखने के मिल जाया और वीडियो अच्छी लेगी हो तो एक लाइक जुरू करना सिटी ओन क्लाउड 2014 में ये वीडियो चाइनिज वीडिया में काफी ज्यादा वायरल हुआ था इस वीडियो के अंदर पुरा का पूरा सहर बादलों को उपर दिख रहा था चाइनिज मीडिया के काफी ज्यादा रिसर्च करने के बाद भी इस वीडियो से कोई भी निसकर्स नहीं निकल पाया और इसलिए इस वीडियो को भी सही या गलत के पाना काफी ज्यादा मुस्किल है अगर आपको यह वीडियो अच्छी लेगी हो तो एक लाइक जरू करना ठैक्स पॉर वॉचिंग